साथियों नमस्कार, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Sainik Suvidha पर। साथियों, आप सभी की डिमांड पर मैं आपके सामने ये टेबल लेकर आ रहा हूँ। आप सभी मुझे बार बार कमेंट कर रहे हैं। आप सभी ने पूछा है कि सर सही टेबल बताइए जिसमें सही पेंशन पता लग सके, क्योंकि अभी आप लोगों का डियरनेस अलाउंस भी बढ़ा है, पहले पचास परसेंट था, अभी चौवन परसेंट हो गया है। तो उसके हिसाब से रैंक वाइज आप लोगों की सही पेंशन कितनी बनेगी। तो साथियों, इस टेबल में मैं आपको सिपाही से लेके और होनररी कैप्टन तक के बारे में बताऊंगा कि आप लोगों की कितनी पेंशन बनेगी। और साथियों,
ये टेबल मैंने वाई ग्रुप के लिए बनाया है, एक्स ग्रुप के लिए नहीं है।
दूसरा, ये आपके फैमिली पेंशनर के लिए भी नहीं है, और जो एसीपी रैंक है और एमएससीपी रैंक की जो पेंशन ले रहे हैं उनके लिए भी ये टेबल नहीं है। उनके लिए मैं वीडियो के अंत में आप लोगों को बताऊंगा। तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाता हूं किस प्रकार से आपकी कितनी पेंशन बनेगी और किस प्रकार से मैंने ये टेबल बनाया है। सिपाही से सूबेदार मेजर तक सही Pension table, यानी कि सिपाही से लेकर सूबेदार मेजर तक पूरी जो आपकी करेक्ट पेंशन बनेगी उसकी टेबल मैंने बनाई है।
और जैसा कि मैं आपको पहले बता चुका हूं, ये टेबल केवल वाई ग्रुप के लिए है।
Army, navy, air force and इसके इक्विवेलेंट रैंक के लिए, तीनों सेनाओं के इक्विवेलेंट रैंक के लिए है ये। सबसे पहले इसमें मैंने दिया है क्वालिफाइंग सर्विस, फिर मैंने रैंक दिया है तीनों सेनाओं का, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स का, फिर बेसिक पे, डियरनेस रिलीफ आपका जो चौवन परसेंट के हिसाब से उसके हिसाब से, और टोटल पेंशन आपकी। तो देखते हैं सबसे पहले सिपाही क्वालिफाइंग सर्विस सत्रह ईयर्स वाले का, सिपाही या सीमैन या एयरक्राफ्ट्समैन, आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के जो समकक्ष रैंक है सिपाही के, ये तीनों मैंने इसमें लिखे हैं। तो इनका बेसिक पे o r o p to का था अट्ठारह हज़ार आठ सौ सात रुपये, और इस पर जो चौवन परसेंट के हिसाब से आपका जो डियरनेस रिलीफ बनेगा वो बनेगा दस हज़ार एक सौ छप्पन रुपये। तो अगर हम दस हज़ार एक सौ छप्पन प्लस अट्ठारह हज़ार आठ सौ सात रुपये इनको दोनों को जोड़ देते हैं तो आप लोगों का ये पूरा पेंशन आ जाता है अट्ठाईस हज़ार नौ सौ तिरसठ रुपये। ये अट्ठाईस हज़ार नौ सौ तिरसठ रुपये जो आपकी पेंशन बनी, ये सिपाही, सीमैन या एयरक्राफ्ट्समैन जो भी तीनों सेनाओं के हैं उनकी है, यानी कि सिपाही के समकक्ष जो भी रैंक आते हैं उन सभी की पेंशन है। अभी अगला देखते हैं क्वालिफाइंग सर्विस बाईस ईयर्स, नायक, कॉर्पोरल, लीडिंग सीमैन, तीनों सेनाओं के इस रैंक के लिए इनका जो बेसिक पे है o r o p to का यह है इक्कीस हज़ार दो सौ चवालीस रुपये।
और इनका चौवन परसेंट के हिसाब से जो बेसिक पे बनेगा वो बनेगा ग्यारह हज़ार चार सौ बहत्तर रुपये। अगर इसको और इसको हम दोनों को जोड़ देते हैं, यानी कि बेसिक पे और डियरनेस रिलीफ जो मिली है उसको, तो ये बनेगा बत्तीस हज़ार सात सौ सोलह रुपये। ये बत्तीस हज़ार सात सौ सोलह रुपये बाईस साल वाले नायक की या कॉर्पोरल की या इसके समकक्ष रैंक की, इन सभी की इतनी पेंशन बनेगी। अभी देखते हैं अगला रैंक, क्वालिफाइंग सर्विस चौबीस ईयर्स, हवलदार, सार्जेंट और पेटी ऑफिसर, ये आर्मी, नेवी और एयरफोर्स तीनों के रैंक हैं। इनका जो बेसिक पे रहेगा वो रहेगा बाईस हज़ार दो सौ सत्तावन रुपये और इनका चौवन परसेंट के हिसाब से जो डियरनेस रिलीफ बनेगा वो बनेगा बारह हज़ार उन्नीस रुपये। अगर हम डियरनेस रिलीफ और बेसिक पे दोनों को जोड़ते हैं तो बन, हमारा आता है चौंतीस हज़ार दो सौ छिहत्तर रुपये। यह आएगा आपका टोटल पेंशन, जिसकी क्वालिफाइंग सर्विस चौबीस ईयर्स है, हवलदार या उसके इक्विवेलेंट रैंक जो भी है आर्मी, नेवी, एयरफोर्स के, उनके मैंने आपको बताया है। अभी मैं आपको बताता हूँ क्वालिफाइंग सर्विस अट्ठाईस ईयर्स वाले का। आर्मी में नायक सूबेदार और एयरफोर्स में जूनियर वारंट ऑफिसर और नेवी में चीफ पेटी ऑफिसर, इन सब का कितना बेसिक पे है वो आर ओ पी टू में, इसका है छब्बीस हज़ार पिछहत्तर रुपये। और इसका जो डियरनेस रिलीफ बनेगा चौवन परसेंट के हिसाब से वो बना चौदह सौ इक्यासी रुपये। और basic pay plus dearness relief दोनों को जोड़ने के बाद आप लोगों की जो टोटल पेंशन बनी वो बनी चालीस हज़ार एक सौ छप्पन रुपये, यानी क्या चालीस हज़ार एक सौ छप्पन रुपये पेंशन बनेगी जो आर्मी में नायक सूबेदार रैंक होता है और उसके इक्विवेलेंट तीनों सेनाओं में जो भी रैंक होते हैं उन सभी की। अभी मैं आपको बताता हूँ तीस साल क्वालिफाइंग सर्विस वाले का। आर्मी में सूबेदार, एयरफोर्स में वारंट ऑफिसर और नेवी में master chief petty officer second class, इनका जो बेसिक पे वो आर ओ पी टू में है इकतीस हज़ार रुपये। और इसका जो डियरनेस रिलीफ अभी बनेगा चौवन परसेंट वो बनेगा सोलह हज़ार सात सौ चालीस रुपये। और आपका डियरनेस रिलीफ और आपका बेसिक पे इन्हें दोनों को जोड़ने के बाद सैंतालीस हज़ार सात सौ चालीस रुपये ये आपकी पेंशन बनेगी, टोटल पेंशन सैंतालीस हज़ार सात सौ चालीस रुपये, यानी कि आर्मी का सूबेदार और उसके इक्विवेलेंट तीनों सेना के रैंक सभी की पेंशन सैंतालीस हज़ार सात सौ चालीस रुपये। अभी लेते हैं क्वालिफाइंग सर्विस बत्तीस ईयर्स, सूबेदार मेजर, आर्मी में सूबेदार मेजर, और एयरफोर्स में मास्टर वारंट ऑफिसर और नेवी में master chief petty officer first class. इनका बेसिक पे है ओ आर ओ पी टू में तैंतीस हज़ार चार सौ रुपये क्वालिफाइंग सर्विस बत्तीस ईयर्स वाले का। और इसके ऊपर जो डी आर एस रिलीफ बनेगा वो बनेगा अट्ठारह हज़ार छत्तीस रुपये। तो D R S relief plus basic pay दोनों को जोड़, जोड़ा जोड़ने के बाद आपका आया इक्यावन हज़ार चार सौ छत्तीस रुपये। ये आपकी बनी टोटल पेंशन, इतनी पेंशन बनेगी जिसकी क्वालिफाइंग सर्विस बत्तीस ईयर्स है सूबेदार मेजर और उससे इक्विवेलेंट तीनों सेनाओं के रैंक की। अभी देखते हैं अगला क्वालिफाइंग सर्विस बत्तीस ईयर्स ऑनरेरी लेफ्टिनेंट। तो इनका जो बेसिक पे है इनका है इकतालीस हज़ार दो सौ रुपये और इस पर चौवन परसेंट के हिसाब से जो डी आर एस रिलीफ बनेगा वो बनेगा बाईस हज़ार दो सौ अड़तालीस रुपये। और ये dearness relief plus basic pay दोनों को जोड़ने पर टोटल आया तिरसठ हज़ार चार सौ अड़तालीस रुपये, यानी कि इनका टोटल पेंशन बन गया तिरसठ हज़ार चार सौ अड़तालीस रुपये। अभी देखते हैं अगला रैंक, क्वालिफाइंग सर्विस बत्तीस ईयर्स ऑनरेरी कैप्टन। इनका बेसिक पे है तैंतालीस हज़ार छः सौ पिछहत्तर रुपये और इनका डियरनेस रिलीफ बनेगा चौवन परसेंट के हिसाब से तेईस हज़ार पाँच सौ पिचासी रुपये और टोटल इनकी जो पेंशन बनेगी सड़सठ हज़ार दो सौ साठ रुपये बनेगी। तो इस प्रकार से आप लोगों की ये पेंशन बनेगी। लेकिन मैंने आपको सिर्फ ये आप, आपका बताया है, सिर्फ आपका रैंक वाइज। मैंने आपको जो भी आपका एम एस सी पी रैंक है या एस सी पी रैंक है, जो उस रैंक की पेंशन ले रहे हैं उनके लिए इसमें नहीं बताया है, ना ही फैमिली पेंशनर के लिए बताया है। क्योंकि साथियों इन सभी के लिए अगर मैं इसमें लूँगा तो ये बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा। बोर्ड पे तीन चार, मुझे ऐसे तीन चार बार लिखना पड़ेगा, इसलिए वीडियो बड़ा हो जाएगा। इसके लिए मैं अगले वीडियो में आपको बताऊंगा फैमिली पेंशनर का और एस सी पी और एम एस सी पी रैंक का। दूसरा क्वालिफ अलग अलग क्वालिफाइंग सर्विस का अलग वीडियो में बताऊंगा। अभी सिर्फ मैंने आपको बताया है क्वालिफाइंग सर्विस सत्रह ईयर्स सिपाही का, क्वालिफाइंग सर्विस बाईस ईयर्स नायक का, क्वालिफाइंग सर्विस चौबीस ईयर्स हवलदार का और क्वालिफाइंग सर्विस अट्ठाईस ईयर्स नायक सूबेदार का और क्वालिफाइंग सर्विस तीस ईयर्स सूबेदार का और क्वालिफाइंग सर्विस बत्तीस ईयर्स सूबेदार मेजर का, क्वालिफाइंग सर्विस बत्तीस ईयर्स ऑनरेरी लेफ्टिनेंट का और क्वालिफाइंग सर्विस बत्तीस ईयर्स ऑनरेरी कैप्टन। इसके अलावा जैसे कि सिपाही क्वालिफाइंग सर्विस इसकी पंद्रह साल होती है, उसका अगली वीडियो में बताऊंगा। इसके बाद में नायक है जो पंद्रह साल या बाईस साल के बीच में जिन्होंने सर्विस की है बीस साल छः महीने तक, उनका अलग है, उनका आपको बताऊंगा। हवलदार है, हवलदार पंद्रह से और चौबीस साल के बीच वाले जितने हैं उनका बताऊंगा। जो भी बीच में छूटे हुए हैं उन सभी के लिए आप लोगों को अगली वीडियो में बताऊंगा। दूसरा,
इस वीडियो में मैंने सिर्फ आपको वाई ग्रुप के बारे में बताया है, एक्स ग्रुप के बारे में नहीं बताया है।
हमारे बहुत से साथी ऐसे होते हैं वे वाई ग्रुप के, एक्स ग्रुप के होते हैं, लेकिन वो कहते हैं कि सर हमारी पेंशन तो इतनी नहीं बन रही, आप वीडियो में झूठ बोल रहे हैं। दूसरा, किसी क्वालिफाइंग सर्विस पंद्रह ईयर्स है, मैंने सत्रह ईयर्स वाले का बताया, किसके होलदार में चौबीस ईयर्स है, और वो जो होलदार है वो अट्ठारह ईयर क्वालिफाइंग सर्विस का उसने देख लिया है, तो उस हिसाब से पेंशन ये टेबल है काम नहीं करेगी। सिर्फ जो मैंने इसमें रैंक दिए गए उनके हिसाब से टेबल काम करेगी, और ये एसीपी और एमएसीपी रैंक के लिए या फैमिली पेंशन के लिए काम नहीं करेगी। इनके लिए आप लोगों को अगले वीडियो में बताऊंगा। अगर आप भी इसके अलावा किसी अन्य क्वालिफाइंग सर्विस का या किसी तरह का अन्य और कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और आप लोगों के सवाल देने के लिए मैं हमेशा तत्पर रहता हूं। और आप लोगों का सवाल जो है निःशुल्क है, आप लोगों से कोई इसका चार्ज नहीं लिया जाएगा, किसी प्रकार की कोई डिमांड नहीं की जाएगी। तो साथियों, अगर आप लोगों को मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी है तो मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथियों में शेयर करें। मिलता हूं अगली वीडियो में इसी प्रकार की अन्य महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।